हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक नई क्लास में। जैसा कि आप लोग जान रहे हैं कि आपका एग्जाम स्टार्ट होने वाला है एक दिसंबर एक। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक नई क्लास में। ये आपकी LLB की 4th Semester की क्लास है। 4th Semester आप ऐसा कह सकते हो कि ये आपकी क्रिमिनल law की क्लास है। तो क्रिमिनल law में हम आपको कुछ चीज़ों को बताएंगे, वो आपको जो है इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, तो वो आपका क्या क्या है। तो क्रिमिनल law जो है वो क्या होता है, सबसे पहले इसको हम समझ लेते हैं। क्रिमिनल जो होता है, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड, ठीक है, तो इसमें क्या है, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड, इसको हम लोग सीआरपीसी बोलते हैं, और आईपीसी इंडियन पीनल कोड, ठीक है। तो आपने ये दो चीज़ सुना होगा, ये क्या होता है। तो इन दोनों चीज़ को जब हम पहले समझेंगे तभी हम इस सब्जेक्ट को कर पाएंगे। अब समझने के लिए क्या चीज़ें हैं, देखो क्रिमिनल प्रोसीजर कोड सीआरपीसी क्या करता है और आईपीसी क्या करता है, इसको यहाँ पे समझो। अब मान लीजिए क्या है, अभी मान लीजिए एक कोई पर्सन है, आप कोई भी पर्सन ए टू जेड कोई भी रख लीजिए, मान लीजिए एक ये पर्सन है, ठीक है, मान लीजिए एक ये पर्सन है, ठीक है, ये ए नाम का पर्सन है। इसमें इसने क्या किया, इसने अगर जो कोई ऑफेंस किया, ऑफेंस मतलब होता है आपका अपराध, कोई अगर जो इसने अपराध किया, अपराध किया, मान लीजिए इसने चोरी किया, ठीक, या फिर इसने क्या किया, लूट किया, डकैती डाला, ठीक है, या फिर कुछ भी ए टू जेड इसने कोई भी अपराध किया जो कानूनी रूप से काम वो सही नहीं है, वो हमारा काम गलत है, नियम के विरुद्ध है, वो हमारा अपराध है। तो इसको उस अपराध के लिए कितनी सजा मिलेगी, कितनी सजा, ठीक है। तो सजा का जो प्रावधान है, सजा का प्रावधान है वो कहाँ पे है, सजा का प्रावधान हमारा आईपीसी में लिखा हुआ है, ठीक है, सजा का प्रावधान आईपीसी में लिखा है। और सीआरपीसी क्या करता है, सीआरपीसी ये करता है कि ये जो ऑफेंस या फिर जो इस व्यक्ति ने काम किया है तो ये अपने बचाव में, ठीक है, बचाव में कौन-कौन सी चीजें यूज कर सकता है, कौन-कौन सी चीजें यूज कर सकता है। यहाँ पे सजा का प्रावधान दिया गया है और यहाँ पे उसको प्रोसीजर का प्राव-, प्रावधान दिया गया कि उस प्रोसीजर में क्या चीज़ें होंगी, वहाँ पे उसका बचाव कैसे होगा, वहाँ पे उसको सजा कैसे मिलेगी, वहाँ पे कैसे क्या उसका नियम चलेगा, अगर जो उसने डकैती किया है तो कौन-कौन से स्टेप होके फिर उसको सजा मिलेगी। इन सारी चीज़ों को जो है सीआरपीसी में बताया गया। सीआरपीसी क्या है, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड, मतलब जो है आपका जो सजा का प्रावधान है, दंड का जो है प्रावधान है, उसमें कौन-कौन सा प्रोसीजर होता है उस चीज़ को क्रिमिनल प्रोसीजर कोड बताता है, ठीक। तो ये दो चीज़ें बहुत ही मेन आपके लिए थी। और इसके आगे आपका सीआरपीसी जो आपका लागू हुआ वो आपका कब लागू हुआ, इसको यहाँ पे देखना है, और आईपीसी कब लागू हुआ ये भी आपको यहाँ पे देखना है, ठीक है।
तो हम ये आपका जो यहाँ पे हम क्वेश्चन पेपर है आपका LLB का है, ठीक है, क्रिमिनल लॉ का। तो क्रिमिनल लॉ में जो है, चाहे BLLB की अगर जो बात कर लो, चाहे LLB की बात कर लो, ठीक है, अगर जो क्रिमिनल लॉ का पेपर है तो दोनों का सेम syllabus है। ऐसा नहीं कि BLLB का अलग है और LLB का अलग है, दोनों का सेम syllabus होता है, ठीक है। ये आप लोग भी अच्छे से जानते हो। आपको पेपर मिल जाए, ठीक है, syllabus सेम होता है LLB और BLLB में, इसकी आप टेंशन ना लो। तो आज के जो हम क्वेश्चन पेपर सॉल्व करेंगे और कैसे क्वेश्चन बनते हैं और एक क्वेश्चन से कितने क्वेश्चन हम कर सकते हैं, इन सारी चीज़ों को बात करेंगे। वैसे आपको एक क्वेश्चन पेपर तो जो है मिल जाएगा, ठीक है, क्वेश्चन पेपर मिल जाएगा, लेकिन क्वेश्चन पेपर में सौ क्वेश्चन, आपको सौ क्वेश्चन भी कर लोगे, ठीक है, लेकिन उसके साथ सौ क्वेश्चन में जो हम आपको पॉइंट बताएंगे, सौ क्वेश्चन मान लो हमने आपको करवाया, उसके साथ आपको एक क्वेश्चन पे चार पॉइंट बताए, तीन पॉइंट बताए, तो आपके तीन सौ क्वेश्चन बने। तो ये चीज़ आप केवल वीडियो ही देख के जान पाओगे कि कौन कौन से यहाँ से क्वेश्चन और बन सकते हैं, इसके साथ क्या क्या इंक्लूड है। क्वेश्चन पेपर आप कहीं से भी कर सकते हो, इसलिए ये वीडियो आपके लिए देखना जरूरी हो जाता है। और आप भी जान रहे हो कि पेपर आपके बहुत ही नज़दीक है, एक नवंबर से आपका पेपर है, और इसलिए जो है ज़्यादा से ज़्यादा जो है अपना पढ़ाई पे फोकस करो और स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। तो पहला हम क्वेश्चन देखते हैं क्या है। पहला हमारा क्वेश्चन है दंड प्रक्रिया संहिता, ठीक है। अब देखो दंड प्रक्रिया संहिता, दंड प्रक्रिया संहिता, ठीक है, संहिता होता है आपका कोड, ठीक, प्रक्रिया मतलब प्रोसीजर और दंड मतलब क्रिमिनल, ठीक है, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड। ये आपका कब लागू हुआ, किस दिनांक से आपका प्रवृत्त हुआ? तो ये जो दिनांक से प्रवृत्त हुआ वो आपका जो है एक अप्रैल उन्नीस सौ चौहत्तर से प्रवृत्त हुआ। अब आपका कहीं पर देखते होगे कि यहाँ क्रिमिनल प्रोसीजर कोड है, इंडियन प्रोसीजर कोड है, इंडियन पिनल कोड है, ठीक है। तो ये कोड और एक्ट में क्या डिफरेंस होता है? ये कोड कहीं पे देखते हो ये कोड है और कहीं पे एक्ट है। अब देखो आप देखते होंगे कि लिमिटेशन एक्ट है, लिमिटेशन एक्ट है, और सीआरपीसी मतलब क्रिमिनल प्रोसीजर कोड है, इंडियन पिनल कोड है। तो कोड और एक्ट में क्या डिफरेंस होता है इसका हम आपको बताते हैं। देखो एक्ट आपका क्या होता है, एक्ट ये होता है जो पार्लियामेंट में पास होके बनाया जाता है, ये आपका एक्ट होता है, ठीक। कोड क्या होता है, कोड जो है एक नियमों का समूह होता है जो अलग-अलग से लिया जाता है, जिसमें पार्लियामेंट में पास नहीं किया जाता है, लेकिन ये बाद में पास हुआ है, ऐसा नहीं कि पास नहीं हुआ, ये बाद में पास किया जाता है, ये अलग-अलग चीज़ों का कोड बनाया जाता है, ठीक है, ये बाद में पास हुआ। और उन्नीस सौ तिहत्तर ये जो है आपका, आप सोच रहे होंगे कि हमारा देश तो उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ाद हो गया, उसके बाद हमारा जो है पार्लियामेंट भी था, तब हमारा जो क्रिमिनल प्रोसीजर कोड क्यों नहीं बनाया गया, तो उसको कोड क्यों, एक्ट क्यों नहीं बनाया गया? तो उसी चीज़ को वो आपका नियम चलता आ रहा है। जब सारी चीज़ों को जो वहाँ पे हो गया, इसको फिर जो है री जो है पार्लियामेंट में प्रोड्यूस किया गया, तो उन्नीस सौ तिहत्तर में इसको आपको प्रोड्यूस किया गया, ठीक है। तो उन्नीस सौ तिहत्तर में तभी से आपका ये नाम पड़ा, आपका एक अप्रैल उन्नीस सौ तिहत्तर इसको माना जाता है कि तब से ये लागू है, ठीक है।
ये काफ़ी जो है बहुत लंबी चीज़ें हैं और अगर जो इन पूरी क्रिमिनल प्रोसीजर कोड की या फिर जो है जब हम क्लास करते हैं थ्योरी बेस पे तो सारी चीज़ें समझने में आसानी होती है। और जैसे आप जानते हैं कि MCQ क्वेश्चन है तो इन सारी चीज़ों में आपको भी थोड़ा वो लग रहा होगा बोरिंग टाइप का, लेकिन हाँ ये जो इंपॉर्टेंट चीज़ें वो हम आपको बताते हुए चलेंगे और बाकी जो चीज़ें हैं थ्योरी बेस पे वो भी हम बताएंगे, लेकिन ये कहानी बहुत लंबी लंबी है तो इसलिए हम आपको बिल्कुल शॉर्ट में ही बताते चलेंगे। अगला आपका क्वेश्चन है, क्या सही है कि दंड प्रक्रिया संहिता, दंड प्रक्रिया संहिता क्या करती है? संहिता द्वारा एक समान दंड प्रक्रिया सभी पर है। आप जानते हो कि कानून सभी पर लागू होता है, वो भी बराबर लागू होता है, या सक्षम और जरूरत को पूर्ण करने में पर्याप्त और लचीला है, दोनों चीज सही है। यह जो है किसी भी जो है इंडिया में, किसी भी इंडिया में पर्सन को एक जो उसने क्राइम किया उसके बदले में उसके ऊपर जो है आपका जो सजा होती है उसके लिए प्रावधान के लिए पूर्णता ये लागू होता है, सक्षम है। तो ए और बी दोनों सही, तो ऑप्शन आपका सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, दंड प्रक्रिया संहिता में जमानती और गैर जमानती अपराधों को वर्गीकरण किसके अंतर्गत किया गया है? अब जमानती और गैर जमानती क्या होता है इसको यहाँ पे समझना होगा। आपका जो कोई भी चीज़ है जमानत, बेल जो होती है वो आप जो है दो टाइप में देख सकते हो, मतलब बेल को एक जमानती एक गैर जमानती। अपराध जो होता है वो दो टाइप में होता है, एक जमानती होता है, ठीक है, अपराध दो, जिसमें जमानत मिल जाती है और जिसमें नहीं मिलती है, ठीक है, ये दो चीज़ें होती हैं। तो जो जिसमें जमानत मिल जाती है वो जो है एक नॉर्मल जो है आपके अपराध होते हैं, जो संगीन अपराध नहीं होते हैं, और जिसमें जमानत नहीं मिलती वो संगीन अपराध होते हैं। जमानत नहीं मिलती इसका मतलब ये नहीं कि आपको कभी जमानत नहीं मिलेगी, आपको जमानत मिलेगी लेकिन वो कोर्ट पे डिपेंड करता है। अब इसका क्या मतलब है, अब देखो अभी दंड प्रक्रिया संहिता जो है इसमें आपको जमानत लेना आपका एक अधिकार है, जमानत आप एज आ रेमेडी जो है यूज कर सकते हो, ठीक है। अब देखो आपने कोई ऑफेंस किया है, ठीक है, ऑफेंस आपने कोई क्राइम किया है, आपका जो जमानती होगा जिसमें आपको जमानती, और एक आपका कौन अजमानती जिसमें आपको जमानत नहीं मिलती है, ठीक। तो जमानती में क्या होगा, इसमें जमानत लेना, जमानत क्या होता है, बेल, बेल लेना जो है आपका एक उपाय होता है, आप रेमेडी की तरह एक यूज कर सकते हो। तो यहाँ पे एक कोर्ट की जिम्मेदारी बन जाती है कि हाँ इसको जमानत देना है। और अजमानती में क्या होता है, ये कोर्ट के ऊपर जो है डिपेंड करता है कि आपको जमानत वो दे रहा है नहीं दे रहा है, उसकी चीज़ें फॉलो हो पा रही नहीं हो पा रही, ये कोर्ट के ऊपर डिपेंड करता है। आज जमानती जो है जमानत इसमें मिलना कोर्ट के ऊपर डिपेंड करता है। और यहाँ पे आपका एज जो है कह सकते हो कि आपका उपाय भी है और एज आपका अधिकार भी है, ठीक है। तो जमानती ऑफेंस में जमानत मिलना आपका अधिकार के रूप में मिल जाता है, और अजमानती में वो कोर्ट के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको जमानत दे रहा है या नहीं दे रहा, तो वहां पे आपका जो है जमानत लेना आपका एक अधिकार नहीं होता है, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन क्या है, तो इसका जो है बताया गया, तो कहाँ पे बताया गया है, तो ये यहाँ पे पूछा रहा, तो ये आपको बताया गया है दंड प्रक्रिया संहिता की प्रथम अनुसूची में, प्रथम अनुसूची में यह बताया गया है। अब अनुसूची क्या है, प्रथम अनुसूची, इसमें आप ही आपकी अनुसूची है, ठीक है। तो इसकी भी हम यहाँ पे चर्चा करेंगे। पहले हम आपके थोड़ा जो है MCQ क्वेश्चन कर लेते हैं। संहिता का प्रावधान है मुख्यतः अनिवार्य, मात्र निर्देशिका, ना ही अनिवार्य ना ही निर्देशिका, और उपरोक्त में से कोई नहीं। तो संहिता आपका जो है सीआरपीसी जो है, ठीक है, तो सीआरपीसी क्या करती है, ऐसा तो नहीं है कि आपको केवल निर्देश दे रही है, इतनी अच्छी तो सीआरपीसी है नहीं, ऐसा भी नहीं ना ही अनिवार्य हो ना ही निर्देश का, ऐसा भी नहीं, या फिर अनिवार्य होगा या फिर निर्देश होगा, तो मात्र निर्देश का तो है नहीं, तो ना ही अनिवार्य, तो ये भी आपका क्वेश्चन रॉन्ग हो जाएगा। उपरोक्त में से कोई नहीं, तो ये नहीं, तो मुख्यतः अनिवार्य, ये आपका सीआरपीसी जो है ये अनिवार्य है, ऐसा नहीं है आप जो है इसको निर्देश के रूप में नहीं यूज करते, ये आपके ऊपर अनिवार्य है, ये आपके ऊपर लगेगा ही लगेगा। अगला आपका क्वेश्चन है दंड प्रक्रिया संहिता 1973 में कितनी धाराएं हैं? तो इसमें आपकी चार सौ चौरासी धारा हैं, ठीक है। चार सौ चौरासी में धारा चार सौ बयासी जो है वो आपकी बहुत ही इंपॉर्टेंट धारा है। ये धारा आपके क्या कहती है इसको हम बताते हैं। ये धारा आपको बताती है कि जैसे मान लीजिए आपका कोई भी नियम, कोई नियम सीआरपीसी में नहीं है, ठीक है, तो आप उसके लिए हाई कोर्ट में जाएंगे। कोई भी अगर जो नियम सीआरपीसी में नहीं है तो हाई कोर्ट में जाएंगे। हाई कोर्ट के पास इनहेरेंट पावर होती है कि उस चीज़ को वो लागू करे। हाई कोर्ट के पास इनहेरेंट पावर होती है। तो चार सौ बयासी में बताया गया कि है कि हाई कोर्ट के पास इन इनहेरेंट पावर होती हैं, ठीक है, ये चार सौ बयासी में बताया गया। जैसे कभी-कभी क्या होता है, डबल एफ I R लिख जाती हैं, ठीक है, तो डबल एफ I R लिख जाती तो एक एफ I R जो हटाने का काम होगा ना, वो आप सीआरपीसी की जो है धारा चार सौ बयासी के तहत जो है हाई कोर्ट में अपील करते तो अब एक आपकी एक एफ I R हटती है। वैसे डबल एफ I R बहुत ही रेयर केस में होता है, ठीक है। अगला आपका क्वेश्चन है, कथन ए क्या कहता है कि दंड विधि का उद्देश्य अपराधों को रोकना है, और कथन बी कुछ परिस्थितियों में एक प्राइवेट व्यक्ति भी दूसरे व्यक्ति को गिरफ्तार कर सकता है। तो बी वाला बिल्कुल आपका सही है, कुछ कंडीशन में एक प्राइवेट व्यक्ति भी दू-, दूसरे व्यक्ति को गिरफ्तार कर सकता है, तो मतलब बी वाला तो आपका सही है। तो यहाँ पे देखो बी वाला कहाँ है आपका, आर वाला मतलब कहाँ है, ठीक है, हाँ यहाँ पे आपका आर वाला कहाँ है, ए, और यहाँ पे बी होना चाहिए, बी, एक मिनट, यहाँ पे B B B B B, ठीक। अब यहाँ पे देखो बी वाला आपका कहाँ पे, कहाँ कहाँ पे सही है, चौथे नंबर पे आपका सही है, और कहाँ है दूसरे नंबर पे आपका सही है, और पहले नंबर पे आपका सही है, लेकिन बी वाला तीसरे नंबर पे आपका गलत है। तो यहाँ पे आप क्वेश्चन कैसे सही करोगे, तो एक तो कंफर्म है। वैसे आप क्वेश्चन मान लो यहाँ पे चार है, आपको कोई भी क्वेश्चन नहीं पता है, तो यहाँ पे आपकी प्रायिकता हो जाती है एक बटा चार, आपका पच्चीस परसेंट क्वेश्चन चांस सही होने के चांसेस हैं। लेकिन अगर जो ये आपने यहाँ पे जान गए कि सी वाला आपका नहीं होगा, बाकी में से आपका तीन होगा, तो आपकी प्रायिकता बढ़ जाती है, तैंतीस परसेंट क्वेश्चन सही होने के चांसेस हो जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपका जो करेक्ट है वो आपका जो है, आप भी जानते हो दंड विधि का उद्देश्य क्या होता है, अपराधों को रोकना होता है। तो अपराधों को रोकना होता है तो ए गलत है, ये भी आपकी बात सही नहीं है, ठीक है। ए तो आपका गलत नहीं है, ये भी सही है, और ए और बी दोनों सही है, आर बी का सही स्पष्टीकरण है, ये आपका बिल्कुल सही है। ए छठे का आपका ए हो जाएगा। अगला आपका क्वेश्चन है, संहिता संबंधित है मात्र प्रक्रिया से, इसके प्रावधान मूल कानून के स्वरूप मात्र से, ए और बी दोनों से, या फिर केवल ए से। तो यहाँ पे आपका ए और बी दोनों सही हो जाएगा। दंड प्रक्रिया संहिता का मुख्य विशेषता क्या है? तो मुख्य विशेषता की अगर हम बात करते हैं तो इसकी मुख्य विशेषता की न्यायपालिका की कार्यपालिका से पृथक करना। न्याय न्यायपालिका कार्यपालिका आपकी जो है तीन पावर होती हैं और तीनों शक्तियां आपकी अलग अलग होती हैं, ठीक है, विधायिका, न्यायपालिका और कार्यपालिका। न्यायपालिका आपको जो है उसको जो है चीज़ों को डिपेंड करता है कि वो कार्यपालिका, न्यायपालिका और विधायिका ये सबको अलग करता हो। अजमानती अपराध से अभिप्रेत है। अजमानती जिसमें हमको जमानत नहीं मिलती है, उसमें क्या है, ऐसा अपराध जिसको जिसके कि पुलिस बिना वारंट के गिरफ्तार नहीं कर सकती, बिना वारंट के गिरफ्तार नहीं कर सकती, ये आपका जमानती में हो जाएगा, ठीक है, ये आपका नहीं होगा। ऐसा अपराध जिसके लिए पुलिस बिना वारंट के बिना गिरफ्तार कर सकती है, ये भी आपका नहीं। केवल वे अपराध जो दंड प्रक्रिया संहिता की प्रथम अनुसूची में अजमानती बताए गए हैं, या फिर वे सभी अन्य अपराध जो दंड प्रक्रिया संहिता की प्रथम अनुसूची में प्रवृत्त किसी अन्य विधि द्वारा जमानती अपराध नहीं बताए गए, तो आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला आपका क्वेश्चन क्या है कि जमानती अपराध आपका कौन से होते हैं? तो जमानती अपराध आपका होता है दंड प्रक्रिया संहिता की प्रथम अनुसूची में जिनमें जमानती अपराध का उल्लेख किया गया वो आपका सही हो जाएगा। संज्ञेय अपराध क्या होते हैं? संज्ञेय अपराध वो अपराध होते हैं जिनमें वारंट के बिना भी आपको गिरफ्तार किया जा सकता है। असंज्ञेय अपराध क्या होते हैं? जिसमें आपको वारंट के बिना नहीं गिरफ्तार किया जाता है। दंड प्रक्रिया संहिता 1973 के अंतर्गत जांच की जाती है पुलिस अधिकारी द्वारा, केवल मजिस्ट्रेट द्वारा, सत्र न्यायाधीश द्वारा, या फिर मजिस्ट्रेट या फिर न्यायालय द्वारा। तो यहाँ पे जो है सीआरपीसी में जो जांच का मैटर आता है वो आपका मजिस्ट्रेट के पास आता है, ठीक है, इसको आपको यहाँ पे समझना होगा। अब मजिस्ट्रेट के पास आता है तो मजिस्ट्रेट या फिर न्यायालय, ठीक है, केवल मजिस्ट्रेट नहीं, सत्र न्यायाधीश में नहीं, आपका पुलिस अधिकारी तो बिल्कुल ही नहीं, क्योंकि जांच वगैरह जो है क्या करते हैं, ये जो होता है इंक्वायरी, इंक्वायरी कौन करता है? इंक्वायरी मजिस्ट्रेट या फिर न्यायालय करता है, ठीक है। अब यहाँ पे आपका जांच में और आपका एक और बनता है उसमें आपका जो है पूछ, अंतर पूछता है। अभी हम आपको बताएंगे जांच और एक चीज़ और है, अभी हम बताएंगे आपको, मेरे दिमाग से उतर रहा है वो चीज़। हाँ, क्वेश्चन नंबर चौदह, इनमें से कौन सी प्रक्रिया न्यायिक है? अब न्यायिक प्रक्रिया इसमें कौन सी है? तो न्यायिक प्रक्रिया आपकी जांच एवं विचारण है, ठीक है। अब विचारण क्या होता है? विचारण ट्रायल क्या होता है? जब जो है जो जुर्म करता है फिर जुर्म नहीं करता है, जब विटनेस, जब वहाँ पे उसको गवाही दियाई जाती है, ठीक है, उसको जो है साक्ष्य के रूप में वहाँ पे कोर्ट में प्रवेश किया जाता है, ठीक है, उससे जो है पूछताछ होती है, तो उसको हम क्या कहते हैं, ट्रायल कहते हैं, ठीक है। शिकायत संबंधित है, किससे शिकायत संबंधित है, तो शिकायत आपकी जो संबंधित है वो आपका कोई अपराध मौखिक या फिर लिखित मजिस्ट्रेट को दिया जाता है, उसको हम शिकायत कहते हैं। अब यहाँ पे आपको समझो, शिकायत, शिकायत क्या होता है आपका, कंप्लेंट। और कंप्लेंट आपको कहाँ बताया गया, कंप्लेंट आपको जो है एक सौ, कंप्लेंट आपको सीआरपीसी की जो है धारा 200 में बताया गया कि आप वहाँ पे 200 में कंप्लेंट आप कर सकते हो, सीआरपीसी की धारा 200 में आप कंप्लेंट कर सकते हो। अब मजिस्ट्रेट जो होता है वो कॉग्निजेंस कैसे लग, लेता है, संज्ञान में कैसे लगता है, तो वो आपकी धारा 190 में है। वो तीन तरह से आपका होता है, एक कंप्लेंट के द्वारा, एक एफआईआर के द्वारा और एक आपकी होती है सेल्फ। तो वो आपका कॉग्निजेंस का पार्ट है, वो धारा 190 है, सीआरपीसी की धारा 190, ठीक है। और कंप्लेंट क्या होता है, कोई आरोप मौखिक या फिर लिखित रूप को जो है जब दिया जाता है मजिस्ट्रेट को तो वो कंप्लेन होता है, और जिसको सीआरपीसी की धारा में 200 में वो दिया जाता है कंप्लेन को। अन्वेषण का उद्देश्य क्या है, अन्वेषण मतलब इन्वेस्टिगेशन। इन्वेस्टिगेशन का उद्देश्य केवल आपका ये होता है कि अभियुक्त के खिलाफ साक्ष्यों का संग्रह करना, एविडेंस को इकट्ठा करना। किसी अपराध का अन्वेषण किया जाता है किसके द्वारा, अन्वेषण जो होता है, इन्वेस्टिगेशन जो है पुलिस के द्वारा किया जाता है, या फिर आपका किसके द्वारा, तो यहाँ पे पुलिस के द्वारा। अब यहाँ से आपको क्वेश्चन पूछता है यहाँ पे क्या, इंक्वायरी और इन्वेस्टिगेशन में आपका डिफरेंस क्या है, इन्वेस्टिगेशन इसमें डिफरेंस क्या है, जांच और विचारण, जांच एंड जांच और अन्वेषण, हाँ, जांच और अन्वेषण में आपका अंतर क्या होता है। तो जांच कौन करता है, मजिस्ट्रेट और न्यायालय करता है, अन्वेषण आपका पुलिस अधिकारी करता है। न्यायिक मजिस्ट्रेट की स्थानीय आधिकारिक नियंत्रण में है, न्यायिक मजिस्ट्रेट की स्थानीय नियंत्रण नि, नि, स्थानीय अधिकारी का नियंत्रण में है। तो यहाँ पे आपका क्वेश्चन जो है आपका राज्य सरकार के या फिर उच्च न्यायालय के या फिर मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट के। तो देखो जो कोर्ट है, कोर्ट किसी सरकार के अंडर में नहीं आती, ना ना आपका कोर्ट चाहे जो भी हो, जैसे सुप्रीम कोर्ट है ना वो भारत सरकार के अंदर में आती है, चाहे हाई कोर्ट है वो आपके जो है राज्य के अंदर नहीं आती है। कोर्ट आपका अलग ही है, ये आपकी अलग ही शक्ति है। तो सरकार आपका तो कहीं पे कोर्ट के मामले में आ जाता है, अगर जो अधिकारिता की बात, तो सरकार तो वहां पे कैसे आ ही नहीं सकती है। न्यायिक मजिस्ट्रेट, मजिस्ट्रेट क्या होता है, अब यहाँ पे हम आपको एक को हम फ्लो चार्ट आपको हम बता देते हैं, वो आप यहाँ पे समझो।
यहीं पे हम आपको बता देते हैं। देखो फ्लो चार्ट की अगर हम बात करते हैं तो फ्लो चार्ट में हमारे कई टाइप में आते हैं कि आपका सबसे पहले सीआरपीसी में जो बात की गई वो कहीं पे आपका सुप्रीम कोर्ट की बात नहीं की गई है। सीआरपीसी में सुप्रीम कोर्ट की बात नहीं की गई है, तो इसको यहाँ पे क्या मतलब, इसको भी हम यहाँ पे समझेंगे कि आखिर की जो है सीआरपीसी में सुप्रीम कोर्ट की बात क्यों नहीं की गई है, इसका क्या मतलब है, वो उन सारी चीज़ों को यहाँ पे हम देखेंगे। अब यहाँ पे कोर्ट की अगर जो बात की गई है तो यहाँ पे आपका हाई कोर्ट की बात की गई है और उसके नीचे की सारे कोर्टों की बात की गई है, तो उसको यहाँ पे हम देखते हैं। सबसे पहले आपका क्या आ जाता है, वहाँ पे हाई कोर्ट आता है। हाई कोर्ट के बाद क्या आता है, आपके पास आ जाता है सेशन कोर्ट। उसके बाद क्या आता है, उसके बाद आपका आता है, एक मिनट, सबसे पहले आपका आता है हाई कोर्ट। आपको यहाँ पे थोड़ा स्पेस मिल जाए, हम आपको वो चीज़ लिखवा दें तो आपके लिए स्क्रीनशॉट ले लीजिए, तो आपके लिए वो चीज़ें बहुत ही ज़रूरी हो जाए। एक मिनट में स्क्रीनशॉट आपके लिए, क्योंकि ये आपको क्वेश्चन आना ही आना है, इसमें कोई आपकी दो राय नहीं है। हम्म, अब यहाँ पर समझो कि आपका जो यहाँ पे कोर्ट की बात की गई है तो सीआरपीसी में केवल ऐसे ही कोर्ट की बात की गई है, यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट की बात नहीं की गई। यहाँ पे आपका हाई कोर्ट की बात की गई है, हाई कोर्ट, ठीक है। फिर उसके बाद आपका सेशन कोर्ट, सत्र न्यायालय, ठीक। उसके बाद आपका जो बात की गई है वो आपका चीफ जस्टिस मजिस्ट्रेट की बात की गई है, चीफ जस्टिस मजिस्ट्रेट, मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट, ठीक है। फिर आपका जो है जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास की बात, जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास। फिर आपका जुडिशियल मजिस्ट्रेट सेकंड क्लास, इसकी आप स्क्रीनशॉट ले लेना क्योंकि ये आपका बहुत ही ज़रूरी चीज़ है और यहाँ से आपको क्वेश्चन कम से कम पाँच क्वेश्चन बनेंगे। जुडिशियल मजिस्ट्रेट सेकंड क्लास। फिर आपका आ जाता है आपका सीजीएम, मतलब चीफ जस्टिस मजिस्ट्रेट जो होता है वो आपका जो मेट्रोपॉलिटन जो है वहाँ के मजिस्ट्रेट होता है उसके बराबर होता है, और ठीक है। और जस्टिस मजिस्ट्रेट जो होता है उसका भी आपका जो है मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट के बराबर होता है। तो यहाँ पे आपका चीफ जस्टिस मजिस्ट्रेट जो होता है वो आपका चीफ मजिस्ट्रेट मेट्रो स्टेशन जो होता है उसके बराबर होता है, ठीक है। तो ये चीज़ें हम आपको अभी बताते हैं। तो यहाँ पे जो सबसे पहले देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट की तो यहाँ पे बात की नहीं गई है, तो ये जो आपको यहाँ पे आपका सजा का प्रावधान किया गया है, तो सजा का प्रावधान हम जो यहाँ पे देखते हैं तो हाई कोर्ट आपका क्या कर सकता है, हाई कोर्ट की जो सजा हमको बताई गई वो सजा का प्रावधान जो है आपका धारा इक्कीस, धारा अट्ठाईस में किया गया है। अब धारा अट्ठाईस में जो आपका सजा का प्रावधान किया गया है तो धारा अट्ठाईस सजा का प्रावधान, तो इसमें जो है सजा का प्रावधान सीआरपीसी की धारा अट्ठाईस, तो सीआरपीसी की धारा अट्ठाईस में सजा का प्रावधान है, तो अट्ठाईस एक सब CLASS 01 में हाई कोर्ट के द्वारा सजा, सब क्लास 2 में आपका सेशन जो होता है सेशन कोर्ट, ठीक है, उसके द्वारा सजा, ठीक है, और आपका जो है जो आता है फिर एडिशनल सुप्रीम कोर्ट के जो judge होते हैं उसके द्वारा सजा का प्रावधान अट्ठाईस तीन में आपका किया गया है, ठीक। फिर उसके बाद जो आता है वो आपका मजिस्ट्रेट के लिए आता है। मजिस्ट्रेट के लिए जो है सेक्शन उनतीस एक में जो है आपका चीफ जस्टिस मजिस्ट्रेट की बात की गई है, उनतीस दो में आपका जो है मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास की बात की गई है, उनतीस तीन में आपका सेकंड क्लास की बात की गई है और फोर में आपका ये बात की गई है, ठीक है। अब अट्ठाईस जो है एक जो है हाई कोर्ट, हाई कोर्ट आपका क्या कहता है, हाई कोर्ट आपका ये कहता है कि न्यायालय कौन को सजा का प्रावधान न्यायालय के द्वारा, न्यायालय द्वारा, और उनतीस में आपका मजिस्ट्रेट, ठीक है। तो हाई कोर्ट आपका क्या कहता है, हाई कोर्ट आपको सारी सजा दे सकती है, सभी सजा, सारी सजा में कौन कौन से, मृत्यु दंड भी, फांसी भी, आपका जो है आजीवन कारावास भी, इन सारी सजा को हाई कोर्ट दे सकता है। सेशन कोर्ट आपकी कौन कौन सी सजा देता है, सेशन कोर्ट जो है ये भी सारी सजा दे सकता है, सभी सजा देगा, लेकिन जब यहाँ पे ये कोई मरने वाली सजा मतलब डेथ के लिए जो कोई सजा दे रहा है तो पहले कंफर्मेशन लेगा, किससे, हाई कोर्ट से, कंफर्मेशन हाई कोर्ट से लेता है। काहे लेता है, सेशन सेक्शन तीन सौ अड़सठ और तीन सौ छाछठ के द्वारा इसको जो है हाई कोर्ट से एक बार वेरिफिकेशन मतलब जो है कंफर्मेशन लेना होता है। जब सेशन कोर्ट किसी को मृत्युदंड देता है तो उसको हाई कोर्ट से जो है कंफर्मेशन लेना होता है, ठीक है। ये दोनों बराबर सजा दे सकते हैं। अब आपका जो आता है चीफ जस्टिस मजिस्ट्रेट या फिर जो है यहाँ पे अपर, अपर या फिर आप ऐसे कर सकते हैं असिस्टेंट सेशन judge जो होता है, ठीक है। तो असिस्टेंट वाला जो यहाँ पे आ जाता है वो फिर आपका क्या आ जाता है, वो दस साल से ऊपर सजा नहीं देगा, दस साल से ऊपर सजा नहीं देगा। फिर हम मजिस्ट्रेट पे जब आते हैं तो मजिस्ट्रेट में जब हम आते हैं तो मजिस्ट्रेट में फर्स्ट क्लास वाला जो होता है वो सात साल से ज़्यादा सजा नहीं देगा, सात साल से ज़्यादा नहीं। और जुडिशियल मजिस्ट्रेट जो फर्स्ट क्लास आता है ये आपका तीन साल से ज़्यादा नहीं सजा।
और दस हज़ार तक केवल आपको क्या कर सकता है, दस हज़ार तक मैक्सिमम दस हज़ार जुर्माना। यहाँ पे जो है high court, session court, chief और एडिशनल सेशन जज के द्वारा जो है यहाँ पे जो जुर्माने का है वहाँ पे कोई चीज़ बताई नहीं गई है, ठीक है। और जो आपका सेकंड क्लास का मजिस्ट्रेट है वो आपका क्या कितनी सज़ा देता है, एक क्लास की मैक्स, एक ईयर की मैक्सिमम सज़ा और पाँच हज़ार रुपये आपका जुर्माना वो केवल देता है, ठीक है। तो आपका जो आता है कि सबसे पहले कौन आते हैं, आपका एक हायरार्की अगर जो यहाँ पे समझते हैं तो सबसे पहले आपका हाई कोर्ट आता है, फिर आपका जो है सेशन कोर्ट आता है, फिर एडिशनल सेशन जज, ठीक है, फिर आपका फिर आपका सीजीएम चीफ जस्टिस मजिस्ट्रेट, ठीक है, या फिर chief justice met, chief metro magistrate, या फिर आपका फिर आता है justice magistrate first class, justice magistrate second class और एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट मजिस्ट्रेट। ये आपकी जो है एक हायरार्की होती है कोर्ट और मजिस्ट्रेट की, ठीक है। तो इसको समझ लेते हैं, यहाँ से आपके क्वेश्चन बनेंगे और धारा जो हमने बताई वो भी आपके क्वेश्चन बनेंगे। तो आपका क्वेश्चन है हाँ उन्नीस, कोई व्यक्ति सरकारी अभियोजक जिले के अंतर्गत नियुक्त नहीं हो सकता जब तक उसका नाम पैनल अधिवक्ता की सूची में ना सूची में ना हो जाए तब तक। तो वहां पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे आपका जो है कौन सी सूची में, तो उच्च न्यायालय द्वारा या फिर जो है आपका सत्र न्यायालय द्वारा। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका जो हो जाएगा वो आपका यहाँ पे जिला मजिस्ट्रेट के द्वारा हो जाएगा। और ये आपका जो कौन सा यहाँ पे अठारह का आपका क्वेश्चन जो सही हो जाएगा वो आपका ए बी और सी दोनों यहाँ पे करेक्ट है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बीस आपका, भारतीय दंड संहिता के अधीन किसी अपराध का विचारण नहीं किया जा सकता। भारतीय आईपीसी के अधीन किसी अपराध का विचारण नहीं किया जा सकता। उच्च न्यायालय द्वारा, भाई उच्च न्यायालय करेगा क्या नहीं करेगा, सत्र न्यायालय के द्वारा ये भी आपका करेगा, मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट बिल्कुल आपका विचारण करेगा, और उपखंड अधिकारी द्वारा। तो ये फिर उपखंड अधिकारी कहाँ से आ गए, ये आपका नहीं कर सकता, ये आपका यहाँ पे क्वेश्चन का आंसर गलत है। अगला आपका क्वेश्चन, हत्या के बाद में परीक्षण निम्न में से कौन सा न्यायालय कर सकता है, हर इच्छा हत्या के बाद में। तो ये जो यहाँ पे देखने का है, ये आपका जो है फर्स्ट सूची में जो दिया गया, इन सारी चीज़ों में दिया गया कि कौन से वहाँ पे कोर्ट में वो चीज़ें जाएंगी। फांसी हुई अगर जो किसी ने हत्या किया तो वह जो है मैटर किस कोर्ट का होगा, या फिर किसी ने चोरी किया तो वो मैटर किस कोर्ट का होगा, ये शेड्यूल वन हमको देखना होता है, ठीक है। तो ये जो यहाँ पे होता है तो ये इसका जो है अतिरिक्त सत्र न्यायालय में आपका केस जाएगा, ठीक है। सहायक सत्र न्यायाधीश क्या सजा सजा दे सकता है, तो सहायक सत्र न्यायाधीश, तो अभी हमने आपको बताया कि असिस्टेंट वाला, तो असिस्टेंट क्या कर सकता है, दस साल से ऊपर आपकी सजा नहीं दे सकता है।
ये हमने आपको अभी क्वेश्चन करवाया था ना कि लिख के दिया तो वहाँ पे दस साल से वो ऊपर सजा नहीं दे सकेगा। एक महानगर मजिस्ट्रेट निम्न में से इस किससे अधिक सजा नहीं दे सकता? तो महामजिस्ट्रेट जो होता है वो किससे अधिक सजा नहीं दे सकता? वो आपका सात साल से ऊपर की सजा नहीं दे सकता, सॉरी तीन साल से ऊपर की सजा वो आपका नहीं दे सकता है। उसकी पावर किसके बराबर होती है? उसकी पावर जो होती है वो जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास के बराबर होती है, जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास के बराबर होती है। और जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास तीन साल की सजा देता है, इससे ऊपर नहीं। इनमें से कौन गिरफ्तारी कर सकता है? एक पुलिस अधिकारी बिल्कुल कर सकता है, एक निजी व्यक्ति भी कर सकता है, एक मजिस्ट्रेट भी कर सकता है, उपरोक्त तो सभी सही। अगला आपका क्वेश्चन है कि एक साधारण व्यक्ति द्वारा किसी की गिरफ्तारी अंतर्गत धारा तैंतालीस की जा सकती है यदि वह उसकी उपस्थिति में गैर जमानती या फिर संज्ञेय अपराध कारित करता है। कोई भी प्राइवेट व्यक्ति यहाँ पे जो है, कोई भी अदर पर्सन यहाँ पे गिरफ्तार कर सकता है। कब कर सकता है? जब उसने गैर जमानती अपराध वहाँ पे किया हो, या फिर कोई व्यक्ति जो घोषित अपराधी हो, या फिर ए और बी दोनों, तो यहाँ पे ए और बी दोनों। अगर जो पहले से कोई मतलब कहीं पे वो अपराधी है और उसके ऊपर कोई भी चीज़ें लागू हैं, मान लो आपका इनाम वगैरह रखा गया तो उसको भी गिरफ्तार किया जा सकता है, या फिर अगर जो कोई गैर जमानती अपराध या फिर संज्ञेय अपराध किया गया तो उसको भी अपराध किया जा सकता है। तो ऑप्शन आपका ए और बी वहाँ पे दोनों सही हो जाएगा। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए टेक केयर, थैंक यू. और अगर जो आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, अपने कॉलेज के ग्रुप में जो इसको शेयर कीजिएगा, ठीक है।